नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। चीन की गोद में बैठा नेपाल लगातार भारत को उकसाने की कोशिश कर रहा है, भारतीय क्षेत्र पर कब्जा करने की कोशिश कर रहा है। अब इसी बीच ये खबर आ रही है कि वाल्मीकि नगर क्षेत्र में नेपाल सरकार की तरफ से बॉर्डर पर हेलीपैड बनाया जा रहा है। नवलपरासी जिले के नरसही गावस के वार्ड नंबर चार में अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर भारतीय क्षेत्र के ठीक सामने नेपाल अपने इलाके में गंडक नदी के पास एक हेलीपैड तैयार कर रहा है। इसके साथ ही वहां अस्थायी टीन शेड का निर्माण भी किया जा रहा है, जिसमें तत्काल यहां काम करने वाले मजदूर रहेंगे। दोनों देशों के बीच बढ़ी रार के बीच नेपाल सरकार के इस कदम के बाद कई कयास लगाए जा रहे हैं। इससे पहले गंडक बराज पर नेपाली आर्मी अस्थायी चौकी का निर्माण कराया गया था। सीमांचल में बढ़ी गतिविधियों को देखते हुए एसएसबी अलर्ट पर है। भारतीय सुरक्षा एजेंसियों ने भी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर गश्त बढ़ा दी है। सूत्रों की माने तो वाल्मीकि नगर सीमा क्षेत्र से सटे नेपाली क्षेत्र में नरसही गांव के पास निर्माणाधीन है हेलीपैड। नरसही गांव के चार नंबर वार्ड में है। सूत्रों से मिले जानकारी के अनुसार समय आने पर इन हेलीपैड का उपयोग नेपाली सेना के द्वारा किया जा सकता है। आपको बता दें कि भारत नेपाल के साथ बेटी रोटी का संबंध है। बावजूद इसके बीते दिनों दोनों देशों के बीच बढ़ी तल्खी के कारण सीमांचल में तनाव की स्थिति है। नेपाली सरकार इस तरह के कार्य को अंजाम दे रही है, जो चिंता का विषय है। इस बाबत सशस्त्र सीमा बल इक्कीसवीं वाहिनी के सेना नायक राजेंद्र भारद्वाज ने दूरभाष पर बताया कि ऐसी सूचना प्राप्त हुई है। इसकी सूचना एसएसबी के वरीय अधिकारियों को दे दी गई है। एसएसबी के जवान लगातार चौकसी बरत रहे हैं। दोनों देशों के बीच बढ़ी रार के बीच नेपाल सरकार के इस कदम के बाद कई कयास लगाए जा रहे हैं। इससे पहले गंडक बराज पर नेपाली आर्मी अस्थायी चौकी का निर्माण कराया गया। तो नेपाल लगातार भारत को उकसाने की कोशिश कर रहा है। इससे पहले भी खबरें आई थी कि bihar के अलग अलग ज़िले जो कि नेपाल से सटे हैं, वहां पर नेपाल कब्जा जमाने की कोशिश कर रहा है, बांध बनाया जा रहा है। लेकिन इसी बीच अब ये खबर आ रही है कि नेपाल अपने ही सीमा क्षेत्र में एक हेलीपैड बना रहा है, जिसके बाद ये कयास लगाए जा रहे हैं कि नेपाल किसी और ताक में बैठा है। इसको लेकर अब bihar सरकार भी अलर्ट पर है। इसके साथ एसएसबी को भी अलर्ट पर रख दिया गया है। देश और दुनिया के तमाम अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।